हाई एवरिवन वेलकम बैक तो माई चैनल होप आपका लॉगड़न अच्छा जल रहा होगा आप सब अपने घर पर होंगे सुरक्षित होंगे आज मैं अपने चैनल में समोसा की रेसिपी दिखाने वाली हूँ आप सब को आप नीचे कमेंट करके में को बता सकते हैं आप कौ सब्सक्राइब करना ना भूले मेरे चैनल को चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं समोसा की रेसिपी के लिए आपको सबसे पहले आलो बॉइल करने हैं दूसरी तरफ हम मैदे में सबसे पहले फॉर्चिन ऑईल डाल देंगे फिर उसको मसलेंगे दोनों हाथों से अच्छे स अच्छे से अच्छे से मसलना है दोनों हाथों से दोनों हाथों से मसलना है फिर उसको हम ढग देंगे पांच मिनट के लिए फिर हम आलू छिल देंगे साथी हम चतनी भी बनाएंगे उसके लिए आपको एक प्याज करकर के डालना है फिर दो टमाटर करकर के डालने है फिर पुदीना डालना है कट करके फिर धनिया डालना है आपको कट करके कुछ ऐसे फिर हरी मिल्च लालना है अपको कट करके कुछ ऐसे आप फिर जीरा डालना है थोड़ा सा फिर नमक स्वादरुनसर फिर लसन डालना है अब अपने हिसाब से लसन डाल सकते हैं हम दो यूज़ कर रहे है फिर पीज देना है हमें देन हमारी चत्नी रड़ी है अब हम कडाई में ऑईल डाल देंगे फिर उसमें जीरा डाल देंगे फिर प्याज डाल देंगे फिर उसमें हम हर इमेज डाल देंगे कट करके फिर उसे अच्छे से मिक्स करना है अच्छे से फिर उसमें बॉइल आलू डाल देंगे जो हमने बॉइल किये थे फिर उसे अच्छे से मिक्स करेंगे फिर उसमें नमक डाल देंगे हम मिर्ची डाल देंगे हल्दी डाल देंगे धनी पाउडर डाल देंगे स्वाद अमिसार के लिए इसमें चाट मसाला भी डाल देंगे फिर उसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे अब कोई और मसाले भी एड़ कर सकते हैं अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर रहे है अब हम इसमें सब्सक्राइब अब हम इसे भी अच्छे से मिक्स कर देंगे इसमें मैं ग्रीन ग्रीन चिली सॉस भी एड़ कर रहे हूं थोड़ा सा वह थोड़ा सा एन औरिगेनो डाल रहे हूं अच्छे से एन हमारा संबोसा का बैटर रह दी है फिर हमें जो मैदा हमने छोड़ा हो था पांच मिनट के लिए उसे अच्छे से हम आटर जिसे गूनते है वैसे हम उसे अच्छे से गून लेंगे और उसका दो बना देंगे अ कुछ ऐसे करने आपको जैसे आप नॉर्मन आटर गूनते है वैसे है कुछ ऐसा दो बनना चाहिए आपका करम रोटी जैसे बिलते है वैसे आपको बेल लाएं पिर उसे दो भाग में हम दिवाइड कर देंगे कैसे फिर हम इसे आदा फोल्ड करेंगे फिर इसमें थोड़ा सा पानी लगाएंगे ताकि वैचे पक जाए दूसरे साइट का भी फिर उसे भी फोल्ड कर देंगे और फिर उसे हम नॉर्मल अराम से उसे उठा देंगे कर देंगे फिर फिर उसे उसमें हमें बैटर फिल करना है जो हमने आलो का बनाया हुआ था आपको पानी लगा देना है ताकि वह चिपक जाए अराम से अराम हातों से नॉमल उसे चिपकाना है दिन हमारा समोसा ऐसे रेड़ी है कुछ ऐसे बनने चाहिए फिर हम उसे फ्राइग कर देंगे हमारे समोसे को कर दो अच्छे से फ्राइग करना है समोसा को ताकि उसका कलर अच्छा साना आजाए ब्राउन शिक्रम समोसे को निकाल देए कुछ ऐसे बनने चाहिए कलर इसका ब्राउन हमारा समोसा रह दी है सेफ कीजिए चटनी के साथ यह रेसेपी जरूर ट्राइ कीजिएगा अच्छा माता ट्राइग है